राधे राधे फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब होप आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं आज आपको जानकारी दूँगी कल के बारे में कल है शनी जैन्ती जो की जेश्ट के महीने में ये शनी जैन्ती पड़ रही है साथ में आप वस्या भी है ये बना रहा है शोभम योग कल का दिन बहुत महायोग और राज योग लेके आ रहा है जो भी इनसान कल के दिन शनी देव को परसंद कर लेंगे और जो भी इनसान के उपर शनी देव की ढहिया चल रही है शनी देव की साड़ सती चल रही है जो कल के उपाए जो भी इनसान कर लेगा शनी देव उन्हें मालो माल कर देंगे तो आपको करना क्या है मैंने कल की वीडियो में भी कुछ उपाए दिये थे और आज की वीडियो में भी कुछ इजी टिप्स दूंगी और उपाए दूंगी जो की आपको कल करने है कल मैंने आपको मंतर बताय थे कि हमें शनी देव को परसंद करने के लिए क्या मंतर करने चाहिए आज मैं आपको एक उपाय दूँगी एक नी दो उपाय दूँगी जिससे आप अपने जो भी साड़ सती चल रही है शनी देव की दृष्टी आप पर अच्छी नी चल रही है आप उससे निजाज पा सकेंगे और उससे आप इसली निकल सकेंगे सो मैं आपको शनी देव को परसंद करने के लिए दो उपाय दे रही हूँ पहला उपाय आपको क्या करना है कांसी की कटोरी लेनी है कांसी की कटोरी लेकर उसमें आधा सरसों का तेल डालना है सरसों का तेल डालकर उसमें एक कोई डालना है कोई भी एक रुपे का हो वैसे तो ये कांसे की कटोरी किसी भी पीपल की जड़ में रखकर आनी है या किसी भी शनी मंदर में रखती है इससे आपके घर में शांती आएगी कोई लड़ाई जगड़ा चल रहा है घर में financial problems चल रही है सारा पैसा दवाई कोट कचेरी में चल रहा है इससे आपको निजाज मिलेग वो तीस साल बाद आए है तो हमें इससे कुम्ब का उपाय करकर ही हमें शनी देव को परसन करना है कैसे हमें एक मिट्टी का घड़ा लेना है उसको आधा गंगा जल से भरना है आधा नहीं कुछ गंगा जल डालीजे आप घड़ाई थोड़ा सा ठीक लेना जिसमें आपका पानी वो रे थोड़ा सा गंगा जल और उसमें बाकी पानी डाल लेना है ठीक है उसको उसके उपर स्वास्तिक बनाना है हल्दी से हल्दी से स्वास्तिक बनाकर घड़े का जो चपनी वी कॉल इट उसको ढखने के लिए भी लेनी है उसको ढखकर हमने अपने घर की दक्षि वंदिशा, North North में रखना है उसको वही रखे रहने देना है, पूरा साल अगर पानी कम हो जाया करें तो उसमें और डाल दीजिये अगर उसको मतल देखते रहें उसको देखते रहें कि पानी कम तो नहीं हो रहा अगर सूक जाए तो और डाल दें गंगा जल की जगा पानी डालते रहें क्योंकि गंगा जल तो हमारा उसके बीच में mixed होई जाएगा ये दो उपाई सबसे अच्छे उपाई उसके बाद तीसरी एक tip है easy tip है कुछ भी नहीं कर सकते आप इस दिन कुछ भी नहीं कर सकते तो ये easy सा उपाई तो आप कर ही सकते हैं क्योंकि इस दिन Friday भी बन रहा है Friday है महालक्ष्मी जी का दिन महालक्ष्मी जी को भी परसन करेंगे शनी देव को भी परसन करेंगे कैसे एक tip से हमें क्या करना है एक मिट्टी का दिया लेना है सरसों के तेल उसमें डाल कर ये दिया पीपल की जड़ में जला कराना है क्योंकि इस दिन लक्षमी जी का वास भी पीपल में होता है और शनी देव को तो पीपल का ब्रिक्ष बहुत प्रिये है So friends, राधे राधे, thank you for watching my channel Please ये उपाय किया किजिए, नहीं कर सकते कुछ भी तो एक आदी easy tip में देती हूँ वो ही कर ली किया किजिए, मुझे है कि आपका जीवन easy हो आप easy जीवन जी सकें, कोई भी कष्ट आपको ना आए और आज शाम को मैं आपको एक ऐसा मंतर दूँगी जिसको आप करने से आपके 9 ग्रह साथ में ही शान्त और अच्छे हो जाएंगे हम क्या करते हैं, एक ग्रह को शान्त करते हैं, दूसरा ग्रह ख्राव होने लग जाता है So ऐसा नहीं, मैं आपको एक मंतर, बीज मंतर दूँगी जो करने से आपके सारे नव के नव ग्रह शांत हो जाएंगे शाम की वीडियो ज़रूर देखना बहुत ज़रूरी है सो रादे रादे फ्रेंड्स थेंक यू फो वाचिंग मैं चैनल मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए आगे भी शेयर किया कीजिए वो भी आगे मेरे साथ और ओडियंस जुड़ सके अपनी प्रॉब्लम्स बताएं और मैं उसका भी solution लेके आ सको रादे रादे फ्रेंड्स कल की शनी जैनती के लिए आज से ही हादिक शुब कामनाएं कल मिलते हैं फिर रादे रादे फ्रेंड्स